नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Railway Group D 2021 एग्जाम के लिए। इस वीडियो में हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे उनका जो मेन फोकस होगा वो आपके Railway Group D Exam पे होगा। सभी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके एग्जाम्स में जरूर पूछे जाएंगे। ये सभी जो क्वेश्चंस होंगे ये रिपीटेड टॉपिक्स जो होते हैं जिनके ऊपर हर शिफ्ट में क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं उन टॉपिक के ऊपर डिपेंड होंगे और आपको और आपके लिए ये जो वीडियो रहेगी काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है what is the SI unit of electrical conductance. तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस जो होता है उसकी एसआई यूनिट क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा साइमन। साइमंस जो होती है ये एसआई यूनिट होती है इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की। अगर आपने पहले group D का एग्जाम दिया होगा तो आपको पता होगा कि एसआई यूनिट जो होता है उसके ऊपर काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं group D के एग्जाम में, तो आप इसको जरूर तैयार करें, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the chemical formula of baking powder. तो केमिकल फॉर्मूला और केमिकल नेम्स इनके ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं group D में। तो केमिकल फॉर्मूला क्या होता है बेकिंग पाउडर का? तो हमारा आंसर हो जाएगा NaHCO3। NaHCO3 जो होता है ये केमिकल फॉर्मूला होता है बेकिंग पाउडर का, और ये क्वेश्चन जो होता है ये एग्जाम्स में काफी बार रिपीट भी होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Where is the headquarter of WHO। तो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो आपको WHO का हेडक्वार्टर जरूर मिलेगा। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो होती है इसका हेडक्वार्टर हर एक एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। तो अगर WHO के हेडक्वार्टर की बात करी जाए तो ये रहेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में। तो जिनेवा जो जगह रहेगी स्विट्जरलैंड में, वहां पे हेडक्वार्टर रहेगा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का। WTO जो होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, उसका भी हेडक्वार्टर रहेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में। तो काफी सारे हेडक्वार्टर्स हैं जो कि लोकेटेड रहेंगे जिनेवा स्विट्जरलैंड में, तो आप उनको भी जरूर स्टडी करें, इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करी जाए तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो होता है इसका जो हेडक्वार्टर रहेगा वो रहेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में। जो इसकी स्टैब्लिशमेंट ईयर है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। तो 7 अप्रैल 1948 में स्टैब्लिश हुआ था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसके करंट टाइम में हेड रहेंगे टेड्रोस एडनॉम। अब जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उनसे चार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। एक तो होता है हेडक्वार्टर, एक होता है स्टैब्लिशमेंट ईयर, एक होता है करंट टाइम में हेड, और चौथा होता है करंट मेंबर कंट्रीज। जितनी भी मेंबर कंट्रीज होंगी ऑर्गेनाइजेशन की उससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये जो टॉपिक्स होते हैं आप इसको अच्छी तरीके से तैयार करें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which shortcut key is use to print the page, तो कौन सी शॉर्टकट की होती है जिसकी मदद से हम पेज जो होता है उसको प्रिंट करते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा control plus P. Control plus P जो होती है ये शॉर्टकट की होती है जिसकी मदद से प्रिंट करा जाता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, जो शॉर्टकट कीज होती हैं कंप्यूटर से वो भी पूछी जाती हैं एग्जाम्स में। बाकी एम एस एक्सेल हो गया, एम एस वर्ड हो गया, एम एस डॉस हो गया, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। फुल फॉर्म्स जो होती हैं कंप्यूटर से रिलेटेड उनके ऊपर भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो कुछ ये टॉपिक्स होते हैं जो कि कंप्यूटर से रिलेटेड होते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Pradhan Mantri Awas Yojana was launched in which year. तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च करी गई हैं इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा हो गई, स्टेट गवर्नमेंट्स के द्वारा हो गई, तो वो जितनी भी स्कीम्स रहेंगी, योजनाएं रहेंगी, उनको आप ज़रूर स्टडी करें, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती हैं। इनके ऊपर दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक तो इस्टेब्लिशमेंट ईयर जो होता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, और दूसरा जो क्वेश्चन होता है वो होता है किस चीज़ से रिलेटेड होती हैं, ये जो योजना रहेगी ये किस चीज़ से रिलेटेड है। तो ये दो चीज़ आपको ज़रूर पता होनी चाहिए जितनी भी गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम्स लॉन्च करी गई हैं। तो प्रधानमंत्री आवास योजना जो है ये कौन से साल में लॉन्च करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2015, 2015 में लॉन्च करा गया था प्रधानमंत्री आवास योजना को। Humayun tomb is situated in which city of India. तो हुमायूं टॉम्ब जो है वो कहाँ पे सिचुएटेड है? तो जितने भी टॉम्ब रहेंगे, जितनी भी प्लेसेस रहेंगी, गोल गुंबज हो गया, आधा दिन का झोपड़ा हो गया, अजमेर फोर्ट हो गया, ये सब जितनी भी प्लेसेस होती हैं, जो टॉम्ब्स होते हैं, ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। इनके ऊपर भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हुमायूं टॉम्ब कहाँ रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा दिल्ली। दिल्ली जो है वहां पे लोकेटेड है Humayun tomb. Who is awarded the Nobel prize 2020 in chemistry. तो नोबेल प्राइज जो रहेगा 2020 का, उसको आप ज़रूर स्टडी करें, साथ में 2019 का भी स्टडी करें, उससे आपको क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे। तो नोबेल प्राइज जो दिया गया है 2020 में केमिस्ट्री के लिए, वो किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो जेनिफर डाउडना और इमैनुअल कारपेंटर, इन दोनों को सम्मानित किया गया है नोबेल प्राइज 2020 से केमिस्ट्री के लिए। तो आपको जितने भी नोबेल प्राइज दिए गए हैं उनकी जो नाम रहेंगे वो आप जरूर ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who is the current chief minister of Andhra Pradesh state. तो आंध्र प्रदेश जो स्टेट है उसकी कैपिटल क्या होती है? तो अमरावती जो रहेगी ये कैपिटल रहेगी आंध्र प्रदेश स्टेट की। इसके करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर कौन है? तो चीफ मिनिस्टर हो गए और गवर्नर्स हो गए, ये दो चीज आप जरूर स्टडी करें स्टेट से रिलेटेड। तो आंध्र प्रदेश स्टेट के चीफ मिनिस्टर रहेंगे Y S Jagan Mohan Reddy. Y S Jagan Mohan Reddy जो है ये करंट टाइम में चीफ मिनिस्टर हैं आंध्र प्रदेश स्टेट के।
Who is current education minister? तो जितने भी मिनिस्टर्स रहेंगे वो आपको पता होना चाहिए। एजुकेशन मिनिस्ट्री जो है इसको पहले एचआरडी मिनिस्ट्री के नाम से जाना जाता था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो करंट टाइम में एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रमेश पोखरियाल। रमेश पोखरियाल जो है ये भी करंट टाइम में एजुकेशन मिनिस्टर हैं इंडिया के। Twenty second FIFA World Cup 2022 are going to held in. तो 22वां जो एडिशन होगा फीफा वर्ल्ड कप 2022 में वो कहाँ पे होगा? तो ये क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा कतर। तो कतर जो कंट्री है वो होस्ट करेगी 22वां एडिशन फीफा वर्ल्ड कप का, जो कि होगा 2022 में। तो जितने भी अपकमिंग टूर्नामेंट्स रहेंगे उनकी स्टडी ज़रूर करें, साथ ही जो अभी टूर्नामेंट्स हुए हैं 2019 में और 20 में उनके विनर्स कौन थे वो आपको पता होने चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Rajiv Gandhi International Stadium is located in which state of India? तो जितने भी स्टेडियम होंगे, जितने भी टेम्पल्स होते हैं, जितने भी मॉन्यूमेंट्स होते हैं वो कहाँ पे लोकेटेड हैं, ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। तो राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम जो है ये कहाँ पे रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा तेलंगाना। तो तेलंगाना जो स्टेट रहेगी इंडिया की वहाँ पे लोकेटेड है Rajiv Gandhi International Airport. Who is the author of the book till we win India fight against COVID nineteen pandemic? तो जितनी भी बुक्स होंगी, जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं उनके ऑथर जो रहेंगे वो आपको ज़रूर ध्यान रखने हैं। ये टॉपिक ऐसा रहता है जिसके ऊपर एक क्वेश्चन आपको हर शिफ्ट में मिलेगा group d की। तो till we win India fight against COVID nineteen pandemic जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा रणदीप गुलेरिया। रणदीप गुलेरिया जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है जिसका टाइटल रहेगा till we win India fight against COVID nineteen pandemic. Which agency acts as a regulator for mutual funds? तो हिंदुस्तान में कौन सी एजेंसी है या फिर कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रेगुलेट करती है म्यूचुअल फंड्स को हिंदुस्तान में? तो हमारा आंसर हो जाएगा सेबी। तो security exchange board of India जो है ये, ये जो है ये रेगुलेट करती है सारे म्यूचुअल फंड्स को हिंदुस्तान में। तो ये आपको जरूर ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। और सेबी जो होते हैं इससे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। By which constitutional amendment Delhi was provided with legislative assembly? तो आपसे इस क्वेश्चन को इस तरीके से भी पूछा जाता है कि कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है जिसके द्वारा जो दिल्ली है उसको स्पेशल पावर मिलती है। तो आपको ध्यान रखना है, दोनों एक ही क्वेश्चन है। तो हमारा आंसर हो जाएगा sixty ninth amendment act. Sixty ninth amendment act जो है इसके द्वारा दिल्ली जो है उसको प्रोवाइड कराया गया था लेजिस्लेटिव असेंबली को। In which state is Yaosang festival celebrated? तो याओसोंग फेस्टिवल जो होता है ये कौन सी स्टेट में सेलिब्रेट करा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मणिपुर। तो मणिपुर जो स्टेट रहेगी वहां का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल रहता है और काफी बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। याओसोंग फेस्टिवल जो होता है ये रहेगा मणिपुर स्टेट से।
Green spinach comprises dash in abundant. तो ग्रीन स्पिनच जो होता है उसमें सबसे ज्यादा कौन सा विटामिन होता है जो कि पाया जाता है। तो न्यूट्रिशन जो होता है ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है Group D Exams के लिए। न्यूट्रिशन से रिलेटेड भी क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो ग्रीन स्पिनच जो होता है, जो पालक होता है, उसमें कौन कौन से विटामिन होते हैं जो कि पाए जाते हैं भरपूर मात्रा में। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो विटामिन ए भी होता है ग्रीन स्पिनच पालक में, विटामिन बी भी होता है और विटामिन सी भी पाया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, तीनों विटामिन जो होते हैं ये पाए जाते हैं पालक में। Which of the following is also known as galena? Galena के नाम से इनमें से किसको जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लेड सल्फेट। तो लेड सल्फेट जो होता है इसको ग्लेना के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो अदर नेम्स होते हैं इनके ऊपर भी काफी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो ये भी आप ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The Sampada scheme of government of India is related to. तो हमने आपको बताया था कि एक तो स्कीम से ये पूछा जाता है कि ये किस चीज़ से रिलेटेड है और एक ये पूछा जाता है कि ये कब लॉन्च करी गई थी। तो संपदा स्कीम जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च करा गया था ये किस चीज़ से रिलेटेड होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फूड प्रोसेसिंग। तो फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड रहेगा संपदा स्कीम जो कि लॉन्च करा गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। Which article of Indian Constitution gives definition of money bill? तो मनी बिल की जो डेफिनेशन है उसके बारे में कौन से आर्टिकल में बताया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के? तो ये क्वेश्चन भी काफी बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 110। आर्टिकल 110 जो है इसमें बताया गया है डेफिनेशन ऑफ मनी बिल के बारे में। Before becoming the president of India Ramnath Kovind was the governor of which state? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। भारत के प्रेसिडेंट बनने से पहले रामनाथ कोविंद जो थे ये कौन सी स्टेट के गवर्नर थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिहार। तो बिहार जो स्टेट रहेगी वहां के गवर्नर थे प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद प्रेसिडेंट बनने से पहले। तो ये क्वेश्चन आपको जरूर ध्यान रखना है, एग्जाम में हो सकता है इस क्वेश्चन को पूछ लिया जाए। तो दोस्तों ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों ऊपर आई बटन पे क्लिक करके जो हमने स्पेशल वीडियोस तैयार करी हैं, PDF तैयार करी हैं आपके एग्जाम्स के लिए, आप उनको देख सकते हैं जो कि काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी आपके एग्जाम्स के लिए। साथ ही उनका जो लिंक रहेगा वो आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड करा दिया गया है, तो आप उनको ज़रूर देखें, उनसे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। धन्यवाद दोस्तों।